मटन की बहुत ही टेस्टी tandoori tikka boti की रेसिपी बनाते हैं। रेसिपी बनाने के लिए हम मटन को पहले प्रेशर कुकर में पका लेते हैं ताकि ये जल्दी से पक जाए। तो आधा किलो मैंने Boneless Mutton ले लिया है। इसमें डालते हैं एक medium sized की प्याज मोटी स्लाइस की हुई। एक चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, एक बड़ा चम्मच डाल लेते हैं दही। दही के साथ जब मटन पकेगा तो वो एकदम नरम मुलायम हो जाएगा। तो नमक भी डाल लिया है मैंने आधा चम्मच और अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी। मटन बस पककर सॉफ्ट हो जाए इतना ही हमें पानी डालना है और मटन का अपना भी पानी छूटने वाला है। तो ढक दिया है मैंने इसे और ढककर इसे चार सीटी आने तक पकाएंगे या फिर आप 25 से 30 मिनट के लिए ये Boneless Mutton को पका लीजिए। अब ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा पानी रह गया है। अब फ्लेम को मैंने हाई कर लिया है और मटन का अब हमें सारा पानी सुखा लेना है। तो पानी अब अच्छी तरह से सूख चुका है। मटन को साइड में रखेंगे और अब हमें मटन के लिए तंदूरी मसाला बनाना है। इसके लिए पैन में मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच धनिया, एक चम्मच लेंगे काला ज़ीरा, एक इंच का है दालचीनी का टुकड़ा, छोटा सा पीस है जावित्री का, तीन से चार लेंगे लौंग, एक है काली बड़ी इलायची, आधा चम्मच है काली मिर्च, एक डाल लेते हैं स्टार फूल और छोटा सा टुकड़ा डाल लेंगे जायफल का। मसालों को अब ड्राई रोस्ट करना है। मीडियम फ्लेम पर इन्हें सेक लेते हैं दो मिनट के लिए। मसाले ठंडे हो जाए फिर इन्हें डाल लेंगे ग्राइंडिंग जार में। इन मसालों के साथ ही हमें लेना है एक बड़ा चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, एक बड़ा चम्मच है कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है हल्दी का पाउडर, एक चम्मच है चाट मसाला, आधा चम्मच लेंगे काला नमक, एक चम्मच लेंगे भुनी हुई कसूरी मेथी और थोड़ा सा मैं इसमें Red Food Color डाल रही हूँ ताकि कलर अच्छा आ जाए। आप चाहें तो फूड कलर को स्किप कर सकते हैं। ये मसालों को हम ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करके इसका अच्छा सा पाउडर बना लेते हैं। तो ये तंदूरी टिक्का मसाला बनके रेडी हो गया है। आप चाहें तो इससे चिकन रेसिपीज़ या फिर मटन की रेसिपी भी बना सकते हैं। ये मसाला मैंने एक किलो मटन के लिए बनाया हुआ है। आधा मसाला मैं यहाँ पर ले लेती हूँ। दो बड़े चम्मच इसमें भुना हुआ बेसन डालेंगे या आप भुने हुए चने का पाउडर भी ले सकते हैं। मसालों को एक बार मिक्स कर लेंगे। आधे नींबू का रस इसमें निचोड़ लेते हैं। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक अच्छा सा गाढ़ा हम पेस्ट बना लेंगे। अब बोटियां जो हमने पका ली हैं इन्हें यहाँ पर डाल देते हैं। अच्छी तरह से इन्हें सारे मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। अब इसे पकाने के लिए हम पैन में थोड़ा सा बटर डाल देते हैं। आप चाहें तो टिक्का बोटी बनाने के लिए तेल भी डाल सकते हैं। बटर मेल्ट हो जाए फिर बोटियों को पैन पर इस तरह से रख देंगे। मीडियम फ्लेम पर बस इसे तीन से चार मिनट के लिए एक तरफ पकाएंगे।
पलट लेते हैं, थोड़ा सा बटर ऊपर से भी डाल लेते हैं और फिर से तीन से चार मिनट के लिए इसे पका लेते हैं। बोटियों पर अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और अब जलता हुआ कोयला यहाँ रख देते हैं। इस पर थोड़ा सा तेल या घी डाल देंगे। कोयले के धुएं में टिक्का बोटी को हमें रख देना है दस मिनट के लिए। ढक्कन हटा लेते हैं। कोयले का धुआं बोटियों में समा गया है। mutton tikka boti बनकर रेडी है सर्व करने के लिए। जब आप इसे सर्व करें तो थोड़ा सा चाट मसाला इस पर छिड़क लें। नींबू का रस, सैलेड और हरी चटनी के साथ ये चटपटी mutton tikka boti को आप सर्व कर लीजिए।